नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साइमा। कहा जाता है कि आप कितना भी गलत काम कर लीजिए, लेकिन जब एक बार आप कानून के हत्थे चढ़ते हैं तो फिर सबका हिसाब किताब एक एक करके होता है। आपके सारे के सारे कुकर्मों का हिसाब कानून लेता है। भरे मंच से लोगों को गालियां देने वाले मौलाना के साथ भी यही हो रहा है। मंच से गाली देते वक्त मौलाना ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि उसका ये हाल भी हो सकता है, लेकिन अब जिस तरह की कार्रवाई मौलाना पर हुई है उससे उसकी हालत खस्ता हो गई है। तो चलिए बताते हैं कि आखिर कौन से मौलाना पर अब क्या तगड़ी कार्रवाई हुई है। गुजरात के Junagadh में भड़काऊ भाषण के बाद सुर्खियों में आए मुंबई के मौलाना Mufti Salman Azhari के खिलाफ गुजरात पुलिस ने PASA एक्ट के तहत कार्रवाई की है, जिसके बारे में आपने शायद सुना भी नहीं होगा। गुजरात पुलिस की तरफ से ये कार्रवाई मौलाना सलमान अजहरी को तीनों मामलों में जमानत मिलने के बाद की गई है। इसके बाद अब मौलाना Mufti Salman Azhari को अहमदाबाद की साबरमती जेल से वडोदरा जेल में लाया जाएगा। गुजरात असामाजिक गतिविधियों की रोकथाम अधिनियम PASA 1985 प्रशासन को सार्वजनिक सुरक्षा बनाए रखने के लिए बूटलेगर्स, खतरनाक व्यक्तियों, नशीली दवाओं के अपराधियों, अनैतिक तस्करी अपराधियों और संपत्ति हड़पने वालों को निवारक हिरासत के तहत लेने की इजाजत देता है। बेल मिलते ही हुई गिरफ्तारी। गुजरात पुलिस ने मौलाना के खिलाफ ये कार्रवाई मोडासा कोर्ट की तरफ से जमानत दिए जाने के बाद की है। Junagadh पुलिस की लोकल क्राइम ब्रांच यानी एलसीबी ने जिला कलेक्टर के आदेश को दिखाते ही मौलाना Mufti Salman Azhari को अरेस्ट कर लिया। एलसीबी के इंस्पेक्टर जतिन पटेल ने बताया है कि मुफ्ती के खिलाफ ये कार्रवाई PASA के तहत की गई है। उन्हें वडोदरा सेंट्रल जेल में रखा जाएगा। मौलाना सलमान अजहरी के खिलाफ गुजरात में कुल 3 एफआईआर दर्ज हुई थी और मौलाना सलमान अजहरी के खिलाफ PASA की कार्रवाई होने के मुद्दे पर अब सियासत भी काफी ज्यादा तेज हो गई है। महाराष्ट्र AIMIM के नेता और पूर्व विधायक वारिस पठान ने कहा है कि हम कोशिश करेंगे कि वो जल्द ही छूट जाएं। पठान ने यह भी कहा कि मुफ्ती और उनके भाई लोगों से दुआ करने की अपील है। Junagadh मामले में हुए थे अरेस्ट। मूल रूप से कर्नाटक के रहने वाले सलमान अजहरी ने Junagadh के एक कार्यक्रम में कथित नफरती भाषण दिया था, जिसके बाद मुफ्ती के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। मामले के तूल पकड़ने के बाद गुजरात एटीएस ने मुफ्ती अजहरी को 4 फरवरी को मुंबई से गिरफ्तार कर लिया था और 31 जनवरी को गुजरात के कच्छ जिले के सामाखियारी इलाके में आयोजित एक जनसभा में कथित भड़काऊ भाषण देने के आरोप में गिरफ्तार किया था।
इस सिलसिले में सलमान अजहरी पर भारतीय दंड संहिता की धारा 153 बी और 505(2) के तहत एक मामला भी दर्ज हुआ था और इसके बाद अरवल्ली जिले के मोडासा में भी केस दर्ज हुआ था। क्या था मौलाना का बयान? मौलाना Mufti Salman Azhari ने 31 जनवरी की रात Junagadh में एक भाषण दिया था। इसमें उन्होंने कहा था कि आज उनका वक्त है, कल हमारा दौर आएगा। इसके बाद मौलाना Mufti Salman Azhari के खिलाफ पुलिस ने एक्शन लिया था। भड़काऊ तकरीर में मौलाना के अरेस्ट होने के बाद सामने आया था कि मौलाना पर पहले भी केस दर्ज है। गुजरात एटीएस ने भड़काऊ भाषण को लेकर मौलाना के ट्रस्ट और फंडिंग की भी जांच शुरू की थी। अगर किसी व्यक्ति के खिलाफ राज्य के 3 जिलों में मामला दर्ज हो तो पुलिस PASA की कार्रवाई की मांग कर सकती है और उसके बाद व्यक्ति को भले ही बेल मिल जाए, उसे डिटेंशन में लेकर जेल में रखा जाता है। भड़काऊ भाषण केस में आरोपी Mufti Salman Azhari को गुजरात एटीएस ने 2 दिनों के पहले Transit Remand पर Junagadh लेकर गई। मौलाना पर 31 जनवरी को Junagadh में ही एक कार्यक्रम के दौरान भड़काऊ भाषण देने के आरोप में हिंदू संगठनों ने केस दर्ज करवाया था और गुजरात एटीएस ने मुंबई की एक अदालत में Mufti Salman Azhari की रिमांड भी मांगी थी। कोर्ट ने 2 दिनों की Transit Remand को मंजूर भी कर लिया था और इसके बाद कानूनी प्रक्रिया पूरी करने के बाद उन्हें घाटकोपर पुलिस थाने ले जाया गया था और रात में करीब 1 बजे मौलाना के हजारों समर्थकों ने उसकी रिहाई के लिए घाटकोपर थाने पर घेराव भी किया था। हंगामा बढ़ता देख पुलिस को लाठीचार्ज तक करना पड़ गया था और रात के 2 बजते बजते गुजरात एटीएस ने मौलाना को लेकर Junagadh को रवाना होना पड़ा, लेकिन पुलिस Junagadh पहुंची भी नहीं थी कि वहां पर बवाल हो गया। फिलहाल एटीएस के Ahmedabad Office में मौलाना को बाद में रखा गया और 31 जनवरी को मौलाना ने Junagadh के बी डिवीजन पुलिस थाने के बाद एक कार्यक्रम में कहा था कि कुछ देर की खामोशी है, फिर शोर आएगा, आज डैश डैश का वक्त है और कल हमारा दौर आएगा। इसके बाद ही हिंदू संगठनों ने इस बयान पर नाराजगी जताते हुए मौलाना पर धारा 153 ए, 505, 188, 114 के तहत मामले को दर्ज करवाया और जब हजारों समर्थकों ने घाटकोपर पुलिस स्टेशन को घेर लिया तो मौलाना ने माइक से शांति बनाए रखने की अपील तक कर दी। उसने कहा कि ना तो मैं अपराधी हूं, ना ही मुझे अपराध करने के लिए यहां पर लाया गया है। पुलिस अधिकारी जांच कर रहे हैं और मैं उनका सहयोग कर रहा हूं। अगर मेरे भाग्य में ये होगा तो मैं गिरफ्तार होने के लिए तैयार हूं। मुंबई पुलिस के डीसीपी हेमराज सिंह राजपूत ने कहा कि मुंबई में शांति है, घाटकोपर इलाका भी शांतिपूर्ण है। मैं मुंबई के लोगों को बताना चाहता हूं कि उनके लिए पुलिस सड़क पर है, किसी भी अफवाह पर विश्वास न करें।
मुफ्ती का दावा, मेरे बयान में कहीं भी हिंदू शब्द नहीं। पुलिस की कार्रवाई पर मुंबई के मुफ्ती ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सफाई भी दी थी। अजहरी की तरफ से लिखा गया था कि बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने हमारे बयान पर ट्वीट किया है और कहा है कि हम हिंदुओं के खिलाफ नफरत फैलाने का काम करते हैं। बयान में एक कविता का जिक्र है जिसे आपको ध्यान से सुनना चाहिए, उसमें कहीं पर भी हिंदू शब्द नहीं है। बीजेपी प्रवक्ता त्रिवेदी ने इसमें जबरन हिंदू शब्द डाला है और हिंदुओं को डैश डैश कहा है, इसलिए सभी हिंदुओं को इस नफरत फैलाने वाले प्रवक्ता के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। Mufti Salman Azhari के वकील वाहिद शेख ने मीडिया को बताया था कि अजहरी के आवास पर लगभग 35 से 40 पुलिसकर्मी इकट्ठा हुए। मुफ्ती साहब ने पुलिस के साथ सहयोग किया और हमें बताया गया कि उनके खिलाफ भड़काऊ भाषण के आरोप में धारा 153 बी के तहत मामला दर्ज किया गया है। गिरफ्तारी के बाद वायरल वीडियो पर बोलते हुए उन्होंने कहा था कि उनकी तरफ से दिए गए बयान में किसी भी धार्मिक भावना को ठेस नहीं पहुंचाई गई है, कोई भी उकसाने वाला बयान नहीं दिया गया है। विश्व हिंदू परिषद और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस ने पुलिस स्टेशन के बाहर प्रदर्शन किया, जिसके चलते मुकदमा दर्ज किया गया। वहीं अजहरी की गिरफ्तारी के बाद एआईएमआईएम के प्रवक्ता वारिस पठान ने भी दावा कर दिया कि मुफ्ती ने कोई भी भड़काऊ भाषण नहीं दिया है। हिरासत में लेने से पहले उन्हें धारा 41A के तहत नोटिस भी दिया जाना चाहिए था और हमें कानून और व्यवस्था पर पूरा भरोसा है कि हमें न्याय मिलेगा। जब वास्तविक नफरती भाषण दिए जाते हैं तब सरकार कोई कार्रवाई क्यों नहीं करती। क्या है PASA? गुजरात असामाजिक गतिविधियों की रोकथाम अधिनियम 1985 प्रशासन को सार्वजनिक सुरक्षा बनाए रखने के लिए बूटलेगर्स, खतरनाक व्यक्तियों, नशीली दवाओं के अपराधियों, अनैतिक तस्करी अपराधियों और संपत्ति हड़पने वालों को निवारक हिरासत के तहत लेने की इजाजत देता है। इतना ही नहीं, दिल्ली के भी गृह विभाग की तरफ से गुजरात कानून को दिल्ली के एनसीटी तक विस्तारित करने के लिए केंद्र शासित प्रदेश कानून अधिनियम की धारा 2 के तहत 27 जून को केंद्र को दिल्ली में अधिनियम के कार्यान्वयन की सिफारिश करते हुए प्रस्तावित भी किया गया था। दिल्ली के हिम विभाग ने तेलंगाना बूटलेगर संपत्ति अपराधियों की खतरनाक गतिविधियों की तेलंगाना रोकथाम अधिनियम 1986 पर भी विचार किया था, लेकिन गुजरात कानून को अधिक प्रभावी पाया गया। इस साल फरवरी में ही दिल्ली पुलिस ने अपने पत्र के जरिए अनुरोध किया था कि गुजरात अधिनियम के प्रावधानों की जांच की जाए। केंद्र शासित प्रदेश यानी कानून अधिनियम 1950 की धारा 2 कुछ केंद्र शासित प्रदेशों में अधिनियमों का विस्तार करने की शक्ति से संबंधित है, जिसमें यह कहा गया है कि केंद्र सरकार आधिकारिक राजपत्र में अधिसूचना की तरफ से केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली या किसी भी हिस्से तक विस्तार कर सकती है। वहीं एक अधिकारी ने यह भी कहा कि ऐसे क्षेत्र में ऐसे प्रतिबंधों और संशोधनों के साथ जो उचित समझे। कोई भी अधिनियम जो अधिसूचना की तारीख में राज्य में लागू है, अगर केंद्र की तरफ से अनुमोदित किया जाता है तो ये अधिनियम दिल्ली पुलिस के हाथों में चेन स्नैचिंग, अवैध शराब, नशीली दवाओं की तस्करी और तस्करी जैसी आपराधिक घटनाओं से निपटने के लिए काफी ज्यादा शक्ति देगा। यानी कुल मिलाकर अब मौलाना की अगर बात की जाए तो मौलाना 3 महीने से लेकर 1 साल तक के लिए जेल जा सकते हैं, ऐसा इस कानून के तहत बताया गया है। वैसे आपका क्या मानना है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए कैपिटल टीवी के साथ। नमस्कार।